पार्ट तेरह है number system R S Agarwal से। तो पार्ट बारह में question नंबर चौदह जो बतलाए थे इसी से मिलता जुलता ये प्रॉब्लम है। पैंतालीस सौ आठ के समीपतम कौन सी संख्या है जो इक्कीस से पूर्णतया विभक्त हो। तो इसको समझने के लिए पहले ये समझो, ये अंक छोटा है, question एक ही टाइप का है। एक question होगा, चालीस में से कौन सी वह सबसे छोटी संख्या घटाई जाए, जो पार्ट बारह में बतलाए, संभवतः ग्यारह में भी बतलाए। मतलब ऐसा आ सकता है जो चालीस में से कौन सबसे छोटी संख्या घटाई जाए ताकि प्राप्त शेष छः से पूर्ण रूप से विभाजित हो जाए। तो इस टाइप में से तो बना लोगे। मान लो चालीस में से कौन सी संख्या सबसे छोटी संख्या घटाएंगे जो छः से विभाजित होगा। इसमें दूसरी बात है चालीस के समीपतम, समीप मतलब नज़दीक, तम लग गया तो सबसे, जैसे सुंदर और सुंदरतम, सुंदर मतलब सुंदर, ब्यूटीफुल, और सुंदरतम, जब ये तम लगा तो सबसे सुंदर है ना। तो समीप यानी नज़दीक और समीपतम सबसे नज़दीक, तो चालीस के सबसे नज़दीक या समीपतम कौन सी संख्या है जो छः से पूर्णतया विभक्त है। तो हम लोग इससे पहले जो तरीका अपनाते थे, चालीस में से कौन सी सबसे छोटी संख्या घटाई जाए ताकि वह छः से पूर्ण रूप से विभाजित हो, तो इसको अगर आधार बनावे उस question को, जो question हम बोल रहे हैं चालीस में से कौन सी सबसे छोटी संख्या घटाई जाए ताकि प्राप्त शेष को छः पूर्ण रूप से विभाजित कर दे, तो चालीस में ऐसी स्थिति में चालीस में हम लोग छः से भाग देंगे तो शेष बचा चार। इसका अर्थ हुआ ये छत्तीस आया ना, चालीस में भाग देने से शेष बचा चार, तो छत्तीस सैंतीस अड़तीस उनचालीस चालीस, इतना में गौर करो question के अनुसार चालीस में से कौन सी सबसे छोटी संख्या घटाई जाए ताकि वह चार से विभक्त हो जाए। तो चालीस में से कितना, देखो चालीस से पहले उनचालीस, तब अड़तीस, तब सैंतीस, तब छत्तीस, ये छत्तीस छः से पूर्ण रूप से विभक्त हो रहा है। तो चालीस में से कितना घटाएंगे, छत्तीस, तो चार, यानी चालीस में छः से भाग दिए तो शेष बचा चार। शेष का अर्थ क्या होता है, तो अतिरिक्त होता है ना, अतिरिक्त चार लड़के हैं। मान लो चालीस आम में से छह लड़के को समान रूप से देना है, चालीस आम में से छह लड़के को समान रूप से देना है, तो इसको हम लोग कैसे बनाएंगे ताकि जो बच जाए, मतलब समान रूप से देंगे तो चालीस में छः से भाग देंगे तो शेष चार बचेगा। प्रत्येक लड़के को छः छः आम देंगे तो छः लड़के में छत्तीस आम होगा समान रूप से, तब चार शेष आम बच गया, अतिरिक्त आम बच गया। इसी तरह चालीस के समीपतम, ये वाला <coughs> अभी नहीं, चालीस में से कौन सी सबसे छोटी संख्या घटाई जाए तो शेष में आता है चार, यानी चालीस में से चार हम लोग घटा दे तो छत्तीस आता है। छत्तीस और चालीस में क्या अंतर है, चार शेष है, यानी ये चार शेष चालीस में से घटा दे तो सबसे नज़दीक छत्तीस है, है ना, जो छः से पूर्ण रूप से विभाजित होता है। इसमें लेकिन कौन सा question है, चालीस के समीपतम यानी सबसे नज़दीक कौन सी संख्या है जो छः से पूर्णतया विभक्त है। तो देखो छत्तीस छः से पूर्ण रूप से विभक्त है, छत्तीस के आगे है सैंतीस, अड़तीस, उनचालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस, यानी छत्तीस से पहले छत्तीस में से छः घटाओ तो तीस, इसमें से छः घटाओ तो चौबीस, यानी चौबीस को छः काट रहा है। छः या कोई भी संख्या जिस अंक को विभाजित करे, चौबीस को छः काट रहा है तो इससे आगे की किस संख्या को छः काटेगा, तो चौबीस में छः जोड़ दो, तीस को, तीस को छः काट रहा है तो फिर कौन सी संख्या इसमें इससे आगे कटेगा, तो फिर छः जोड़ो छत्तीस, फिर छः से कटने वाली आगे वाली कौन संख्या होगा, तो इसमें भी छः जोड़ो तो छत्तीस कटेगा, तो इसके आगे सीधे बयालीस कटेगा।
अब देखो तो चालीस के समीपतम सबसे नज़दीक कौन सी संख्या है जो छः से पूर्ण रूप से विभक्त है पूर्णतया? तो ये चालीस के नज़दीक ये बयालीस है कि छत्तीस?
बयालीस।
तो आंसर क्या होगा इसका? बयालीस होगा ना, क्योंकि चालीस बयालीस में से चालीस घटाएंगे तो दो, और चालीस में से छत्तीस घटाएंगे तो चार, यानी ये दो ही कदम आगे है बयालीस और ये चार कदम पीछे है।
बयालीस।
इसीलिए चालीस के समीपतम कौन सी संख्या है जो छः से पूर्ण रूप से विभक्त है? तो बयालीस। लेकिन बनाएंगे कैसे? उसी तर्ज पर इससे पहले वाला पार्ट में जो बतलाए या अभी बतलाए, चालीस के चालीस में से कौन सी सबसे छोटी संख्या घटाई जाए ताकि बचे हुए शेष को छः पूर्ण रूप से काट दे। तो चालीस में हम लोग छः से भाग देंगे, चालीस में छः से भाग देंगे तो छत्तीस यानी चार, चार शेष है यानी एक्स्ट्रा है, चालीस से चार कदम पहले संख्या कटेगी तो चालीस में से चार घटाओ, इसीलिए चालीस माइनस चार बराबर छत्तीस। अब देखो छत्तीस को तो छः काटेगा ही, चालीस के समीपतम सबसे नज़दीक तो छत्तीस को काटेगा। हम लोग इस ढंग से निकालेंगे, शेष बचा चार, चालीस में से चार घटा देंगे, छत्तीस को काटेगा यानी वह सबसे छोटी संख्या चार है जिसको चालीस में से घटाएंगे तो शेष बच, बचेगा छत्तीस, और छत्तीस को छः पूर्ण रूप से काटेगा। लेकिन छत्तीस से आगे वाली किस संख्या को छः काटेगा, तो इसमें छः जोड़ दो, जुटेगा तो छत्तीस छः बयालीस। अब छत्तीस जोड़ छः बराबर बयालीस को भी छः पूर्ण रूप से काटेगा। तब सवाल है देखो छत्तीस सैंतीस अड़तीस उनचालीस, चालीस के समीपतम तो चालीस इकतालीस बयालीस। यहाँ छत्तीस को छः काट रहा है और बयालीस को छः काट रहा है, लेकिन दोनों में से चालीस के समीपतम कौन सी संख्या है जो छः से पूर्णतया विभक्त है? तो चालीस के नज़दीक बयालीस है कि छत्तीस? बयालीस है, तो आंसर में क्या होगा?
बयालीस।
इसलिए आंसर बराबर बयालीस।
चालीस।
इसको समझिए। इसी तर्ज पर यह है, देखो पंद्रह आंसर पंद्रह, पैंतालीस सौ आठ के समीपतम, समीपतम का मतलब सबसे नज़दीक, पैंतालीस सौ आठ के समीपतम कौन सी संख्या है जो इक्कीस से पूर्णतया विभक्त है? तो इसके समीपतम कौन सी संख्या है जो इक्कीस से पूर्णतया विभक्त है? यानी पैंतालीस सौ आठ के पहले भी ऐसी संख्या होगी जो इक्कीस से विभक्त होगा, और पैंतालीस सौ आठ के आगे भी ऐसी संख्याएं होगी जो इक्कीस से विभक्त होगा। तब सवाल उठता है जो आगे वाला नज़दीक है कि पीछे वाला? तो हम लोग पहले पीछे वाला अगर निकाल लेते हैं तो आगे वाले की जानकारी हो जाएगी। अब कह रहा है इक्कीस से पूर्णतया विभक्त है, इसके समीपतम कौन सी वह संख्या है? तो अगर पीछे है तो कितना कम से कम घटाएंगे जो पीछे का संख्या प्राप्त होगा, तो भाग देना होगा, यानी पैंतालीस सौ आठ भागा कितना, इक्कीस।
तो इसमें पहले
तो ये हम लोग पैंतालीस सौ आठ में इक्कीस से भाग देंगे तो इक्कीस दूनी बयालीस, तीन जीरो इक्कीस एक इक्कीस, नौ आठ इक्कीस चौका चौरासी, ये हो गया आठ में चार गया चार, चौदह, यानी चौदह फाजिल है। ये पैंतालीस सौ आठ से चौदह पद पहले, यानी पैंतालीस सौ आठ में से चौदह घटाएंगे तो जितना होगा उसको ये इक्कीस काटेगा, सबसे पहले काटेगा। अतः इक्कीस से इक्कीस से विभाजित होने वाली संख्या, इक्कीस से विभाजित होने वाली संख्या क्या होगा? तो पैंतालीस सौ आठ में से चौदह घटाएंगे, पैंतालीस सौ आठ माइनस चौदह, तो आठ में से चार गया चार, दस में से एक गया नौ, चौवालीस सौ चौरानवे, चौवालीस सौ चौरानवे को ये इक्कीस काट देगा। तब चौवालीस सौ चौरानवे यानी इससे पहले किसको काटेगा? तो चौवालीस सौ चौरानवे को काटेगा ना। तो चौवालीस सौ चौरानवे को इक्कीस काट रहा है, तो अगर हम कहेंगे बत्तीस को आठ काट रहा है, तो बत्तीस से आगे किस संख्या को आठ काटेगा? तो बत्तीस जोड़ आठ चालीस, चालीस से आगे किसको? तो चालीस आठ अड़तालीस। इसी तरह इक्कीस इसको काट रहा है तो इसमें ठीक इक्कीस जोड़ेंगे तो जितना आएगा उसको भी इक्कीस काटेगा।
तो चौवालीस सौ चौरानवे के आगे वाली संख्या जिसे इक्कीस काटेगा, तो चौवालीस सौ चौरानवे जोड़ इक्कीस होगा ना, चार एक पाँच नौ दो ग्यारह, चार एक पाँच नौ दो ग्यारह का एक, चार एक पाँच, पैंतालीस सौ पंद्रह। तो पैंतालीस सौ पंद्रह जो है को भी काटेगा, यानी देखो पैंतालीस पैंतालीस आठ से पहले चौवालीस सौ चौरानवे dot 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 पैंतालीस सौ आठ, इससे आगे है पैंतालीस सौ पंद्रह, यानी ये पैंतालीस सौ आठ के समीपतम कौन सी संख्या है जो इक्कीस से पूर्णतया विभक्त है? इसके सबसे नज़दीक इक्कीस से कटने वाला ये चौवालीस चौरानवे है, इसके आगे पैंतालीस पंद्रह है। तब फिर इसमें इक्कीस जोड़ेंगे तब ना आगे वाला कटेगा। तो ये दोनों में कौन सा पैंतालीस सौ आठ के नज़दीक है बोलो?
इसमें पैंतालीस सौ पंद्रह है।
पैंतालीस सौ पंद्रह में से पैंतालीस सौ आठ घटाएंगे तो दोनों सात कदम एक दूसरे से दूर है। इधर चौरानवे है, इधर आठ है, तो छः आठ चौदह, ये ये चौदह कदम दूर है, है ना। तो इसका मतलब आंसर क्या होगा? पैंतालीस सौ पंद्रह। इसीलिए आंसर इस टाइप का बन जाना चाहिए। यह सब भुसकोलवा हिसाब है, थोड़ा हम तेज गति में बतलाएंगे। इसमें देखो सबसे पहले किसकी क्रिया होगी, तो भागा की होगी। तो भागा की क्रिया हम लोग करेंगे और कहता है व्हाट, यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ पर एक्स मान लो सेकंड चरण में, तो इसको गुना हम लोग कर सकते हैं। छः सौ बहत्तर कहते हो सही रहे हो तो चलो वैसे अंतर नहीं पड़ता, लेकिन नियम से ही चलेंगे। और सोलह गुने बारह, हाँ हाँ बोलो, पूरा लिखे इससे अच्छा इसी बतलाए भी हैं जी पहले। जोड़ घटाओ गुना भाग का एवं ब्रैकेट। देखो जोड़ घटाओ गुना भाग का कोष्ठ का एवं कोष्ठ का प्रयोग इतना एक ही हिसाब में रहे। जैसे तो सबसे पहले किसका प्रयोग करेंगे? सबसे पहले कोष्ठ का प्रयोग करेंगे। प्रयोग सबसे पहले कोष्ठ का। कोष्ठ में तुमको छोटी कोष्ठ से लेकर बड़ी कोष्ठ रह सकता है। इसके बाद का, अब आ जाओ भागा, इसके बाद आ जाओ गुना, इसके बाद आ जाओ घटाओ एवं अंत में प्लस का। ये बीज गणितीय चिन्ह है जिसका उपयोग अगर एक ही हिसाब में हो तो सबसे पहले हम लोग कोष्ठ का प्रयोग करेंगे, तब का का, तब गुना, तब ये भागा गुना घटाओ जोड़, उल्टा क्रम में चलना है जी। यानी पहले जोड़ है ना, इसको हम लोग ऐसे उलट दे, उल्टा पढ़े, पहले कोष्ठ का प्रयोग करना है, तब का का प्रयोग, तब भागा, तब गुना। गुना के बाद जो है सिर्फ घटाव को छोड़ करके जोड़ कर देंगे। अगर हम लोग कोष्ठ से पीछे की ओर हम लोग को चलना है, यानी इधर की ओर चलना है, पहले कोष्ठ का, तब का का, इसके बाद भागा, भागा के बाद गुना, और तब जोड़ का, अंत में घटाव का। जैसे इसको हल करना है, एक जोड़ एक घटाओ एक गुना एक भागा एक का एक। तो इसको कैसे हल करेंगे? सबसे पहले का का रहता है कि को रहता है, बोलो कि दोनों रहता है?
का
का रहता है, तो का का मतलब गुना होता है, होता है ना। तो एक गुने एक, का का हल हो गया। तब फिर एक जोड़ एक घटाओ एक गुने एक भागा, ये गुना हो जाएगा, एक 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 होगा ना। इसको जो का वाला हल है तो एक, एक जोड़ एक घटाओ एक गुने
भाग वन।
एक भागा एक। एक से दो उदाहरण ले तो अच्छा होता ना जी। चलो ठीक है।
यहाँ पे तो एक छूट गया।
एक जोड़ कहाँ छूटा, एक प्लस एक माइनस एक गुना एक, ये एक भागा में चला जाएगा ना।
फिर एक।
अरे छः भागा तीन बराबर छः भागा तीन ऐसे, या इसको ऐसे भी बच्चा में सिखाया जाता है, छः भागा बदलता है गुना में तो ये उलट जाता है, इसके नीचे कुछ नहीं है तो एक है तो एक बटा तीन, समझे। तो ये हो गया एक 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 बटा एक। अब तो प्लस एक माइनस एक काट दो, एक आंसर होगा। दूसरा उदाहरण देखो, ये तो बेस में हम बतलाए हैं कोष्ठ का प्रयोग। दो जोड़ दो, अगर इतना ही रहे, का दो दिया रहे तो गुना हो जाएगा दो दूनी चार। तो चलो दो जोड़ दो घटाओ दो गुना दो भागा दो का का मतलब गुना होता है, समझा ना, तो गुना करके रिजल्ट देना है, या तो दो दूनी चार कर दो, या फिर क्या करना है, अगर दो देते हो तो का का मतलब गुना दो। अब ये दो भागा में नहीं देंगे, चूंकि का को हल किए हैं गुना के रूप में, तो ये वाला काम को तमाम करके चार लिखना है, तब कदम आगे बढ़ाना है। इसलिए बेहतर होता है का दो है ना, तो दो दूनी चार कर दो डायरेक्ट, का का मतलब गुना, सबसे अच्छी बात, समझ रहे हैं ना। फिर दो जोड़ दो माइनस, यहाँ दो दूनी चार नहीं करना है किसी भी कीमत पर, क्योंकि का के बाद किसका प्रयोग, का के बाद भागा का, तो दो भागा चार यानी गुना उल्टा होगा, चार बटा एक है तो एक बटा चार होगा, एक बटा चार। अब दो दूनी चार,
दो किधर गया?
कौन सा दो, ये दो गुना दो गुना
गुने एक
दो एक, दो दूनी चार, नीचे में चार कट गया, समझा इसको। ऊपर में एक एक गुने एक, एक बटा एक बराबर एक, यानी ये हो गया दो जोड़ दो माइनस एक होगा। अब तो समान चिन्ह को जोड़ दोनों, दो दो चार माइनस एक बराबर तीन आंसर। अगर यही हिसाब में इस टाइप से रहे तब कैसे बनाएंगे,
तो पहले पड़ेगा
कोष्ठ का प्रयोग करेंगे सबसे पहले, दो जोड़ दो में से दो गया शून्य, कोष्ठ हट गया दो भागा दो का दो, दो दूनी चार, दो जोड़, अभी देखो पहले अब भागा हल होगा, होगा ना जी, तो शून्य को दो से गुना नहीं करो, <coughs> दो गुने एक बटा चार, दो दो जोड़ शून्य का सबसे गुना हो रहा है तो पूरा टर्म ही यहाँ तक शून्य हो रहा है, शून्य गुने एक बराबर शून्य बटा दो, शून्य में किसी चीज़ से भाग दोगे तो शून्य होगा ना, कोई कंफ्यूजन नहीं ना है।
जी। ऊपर वाला होगा जी।
तो दो जोड़ शून्य बराबर, तो कोष्ठ का प्रयोग बेस ऑफ अलजेब्रा में हम बतला दिए हैं काफ़ी डिटेल में, और ये भी तो बच्चा वाला चीज़ है, लेकिन इसको भी हम बतलाए हुए हैं, किसी न किसी चैप्टर में बतलाया हुआ है, फिर भी हिंट दे दिए। हाँ, सिंप्लीफिकेशन में सिंप्लीफिकेशन हंड्रेड परसेंट समाप्त हो गया हुआ चैप्टर है rs aggarwal से। अब ये इस सब में कोई जान है नहीं, फिर भी question एक, सोलह गुने बारह माइनस छः सौ बहत्तर, सोलह गुने बारह माइनस छः सौ बहत्तर भागा इक्कीस बराबर what minus दो सौ ग्यारह। इसका अर्थ हुआ बराबर के पहले जो हल करके मान लो दस आएगा तो बराबर के आगे भी दस आना चाहिए, तब ना दस बराबर दस होगा। तो इसमें सब कुछ दिया हुआ है, ज्ञात करना है इस खाली स्थान पर क्या होगा। तो हम लोग मान लेते हैं इस खाली स्थान पर x होगा, ठीक है। तो इसको लिखेंगे सोलह गुने बारह माइनस छः सौ बहत्तर, भागा का हल होगा सबसे पहले, का नहीं है तो भागा का हल होगा तो इक्कीस बटा एक, उलट जाएगा तो एक बटा इक्कीस। खाली स्थान पर मान लेते हैं x है तो x minus दो सौ ग्यारह। अब गुना हल होगा तो बारह छक्के बहत्तर का दो, एक सौ बिरानवे माइनस ये कट रहा है इक्कीस तिया तिरसठ, हाँ कट जाएगा, इक्कीस तिया तिरसठ, चार दो, इक्कीस दूनी बयालीस, बत्तीस, बत्तीस गुने एक बटा एक यानी बत्तीस हो गया होगा ना। माइनस दो सौ ग्यारह बराबर के पहले आएगा तो प्लस दो सौ ग्यारह बराबर एक्स। समान चिन्ह वाला को जोड़ो, दो सौ ग्यारह ये मान लो दो सौ, चार सौ ग्यारह में से आठ घटा दो, चार सौ तीन, इसको इसको जोड़ने पर इसमें से घट गया बत्तीस बराबर एक्स। चार सौ तीन रुपया में से बत्तीस रुपया हटाओ, इकहत्तर, तीन सौ इकहत्तर रुपया बराबर एक्स, इसीलिए एक्स बराबर तीन सौ इकहत्तर आंसर। तो ये सब बेजान है, है नहीं इतना आंसर मिला लो, तीन सौ इकहत्तर कितना है। प्रश्नावली वन का इनमें से कोई नहीं, ठीक है। आंसर दो, चार सौ पचहत्तर जोड़ नौ सौ पचास का चौंसठ प्रतिशत बराबर नौ सौ प्लस what. देखो परसेंटेज तो पढ़ाए ही हैं, अब निकालना है x का दस प्रतिशत, तो x का का मतलब गुना दस प्रतिशत, वो सब परसेंटेज में हम बहुत अच्छा से बतला दिए हैं। दस प्रतिशत को लिखेंगे <coughs> दस को दस बटा प्रतिशत के लिए सौ। तो उसी तरह नौ सौ पचास का, नौ सौ पचास का चौंसठ प्रतिशत तो नौ सौ पचास गुने चौंसठ बटा एक सौ होगा, है ना। तो हम लोग हल करते चले, चार सौ पचहत्तर जोड़ नौ सौ पचास का चौंसठ प्रतिशत यानी गुने चौंसठ बटा एक सौ बराबर नौ सौ। कहता है बराबर के पहले जो हल करके आएगा वो नौ सौ में कितना जोड़ने पर प्राप्त होगा, तो मान लो एक्स जोड़ने पर होगा। अब इक्वेशन बन गया, इसको काटो, कितना से काटेगा, चार से, तो सोलह चौका चौंसठ, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस तिया पचहत्तर और पच्चीस अट्ठे दो सौ, ये हो गया अड़तीस, तो इधर हो गया चार सौ पचहत्तर जोड़ अड़तीस गुने सोलह। कैसे गुना करोगे तो सोलह को आठ से गुना करेंगे तो एक सौ अट्ठाईस होगा ना, का आठ बच गया बारह, तो सोलह तिया अड़तालीस और बारह साठ बराबर नौ सौ जोड़ एक्स, छः सौ चार सौ दस सौ पचहत्तर आठ तिरासी, दस सौ तिरासी बराबर नौ सौ जोड़ एक्स, नौ सौ को पीछे लाएंगे तो माइनस हो जाएगा, दस सौ तिरासी माइनस नौ सौ बराबर एक्स कितना हो गया, तीन में से शून्य गया तीन, आठ में से शून्य गया आठ, दस में से नौ गया एक बराबर एक्स, इसीलिए एक्स बराबर एक सौ तिरासी आंसर। ठीक है, तीसरा भी इसी टाइप का था, छोटा छोटा हिसाब है, बेजान है ये सब। अच्छा हिसाब शुरू होता है सिक्सटी के बाद, साठ के बाद। तो चौथा अड़ता अड़तीस सौ बयालीस का, अड़तीस सौ बयालीस का एक बटा दो जोड़ वाट का पंद्रह परसेंट बराबर चौबीस सौ उनचास। अब अड़तीस सौ बयालीस का एक बटा दो, एक बटा दो का मतलब आधा होता है ना, तो ये हो गया अड़तीस सौ बयालीस बटा दो में किसका पंद्रह परसेंट जोड़ेंगे, तो मान लो एक्स का पंद्रह परसेंट जोड़ेंगे तो ये होगा चौबीस सौ उनचास। वाट का पंद्रह परसेंट, किसका पंद्रह परसेंट, तो माना कि एक्स का पंद्रह परसेंट। ठीक है, तो दो से भाग दिए तो उन्नीस सौ इक्कीस, उन्नीस सौ दूनी अड़तीस सौ इक्कीस दूनी बयालीस। एक्स का पंद्रह प्रतिशत मतलब एक्स गुने पंद्रह बटा एक सौ बराबर चौबीस उनचास। अब ये उन्नीस सौ इक्कीस को बराबर के आगे ले जाएंगे, इसको रहने देते हैं, ये कट जाएगा पाँच से तीन पंचे पंद्रह, बीस पंचे सौ, तो ये एक्स गुने तीन यानी थ्री एक्स बटा बीस। अब प्लस एक उन्नीस सौ इक्कीस को बराबर के आगे ले जाएंगे तो बराबर के आगे है चौबीस निन्यानवे, ये उनचास माइनस उन्नीस सौ इक्कीस कितना हुआ, नौ में से एक गया आठ, चार में से दो गया दो, चौबीस में पाँच, उन्नीस सौ पाँच सौ चौबीस सौ उनचास तो हो गया। फिर ये देखो तिरछा गुना में चला जाएगा बीस, तो लिख सकते हैं थ्री एक्स बराबर पाँच सौ अट्ठाईस गुने बीस, इसीलिए एक्स बराबर पाँच सौ अट्ठाईस गुने बीस बटा तीन, पाँच सौ अट्ठाईस तीन से काट रहा है। देखो बावन में तीन से भाग दिए, सत्रह तिया इक्यावन, शेष बचा एक, एक आठ अठारह, तीन छः अठारह, एक सौ छिहत्तर गुने बीस, एक सौ छिहत्तर दूनी तीन सौ बावन होगा ना, तीन सौ बावन पर एक जीरो, पैंतीस सौ बीस।
छः। जी, तीन सौ बावन।
इसीलिए एक्स बराबर आंसर मिला रहे हो ना जी, पैंतीस सौ बीस आंसर है ना।
जी।
ये चौथा हुआ। देखो इस सब में कोई दम नहीं है, समझा। अब पांचवा में है व्हाट का साढ़े तीन सौ परसेंट, तो मान लेंगे एक्स का साढ़े तीन सौ परसेंट भागा पचास जोड़ दो सौ अड़तालीस बराबर पाँच सौ इक्यानवे, एक सौ तिरासी, नहीं दू तीसरा नहीं लिखे, चौथा है, हाँ कितना है,
पाँच।
है।
हाँ, इतना।
पैंतीस सौ बीस है ना। हाँ अब देखो पांचवा छठ पांचवा टाइप का छठा था और सातवां टाइप का आठवां, तो पांचवा सातवां नौवां, तो ये तीनों भी भुसकलवा हिसाब है। माना कि x का तीन सौ पचास परसेंट भागा इतना बराबर इतना, तो x गुने तीन सौ पचास बटा एक सौ एक समीकरण बन जाएगा, x का मान निकल जाएगा। इसमें दशमलव वाला है तो दशमलव को तोड़ देना या दशमलव वाला घटाओ आता ही है, आता है ना, बना दे सातवां
बन जाएगा सर। नाइन्थ नौवा बता दीजिए, नाइन्थ वाला, नाइन्थ वाला।
नाइन्थ वाला, चलो।
वीडियो भी बड़ी हो रही है।
हम्म ये हिसाब लगता है जो सही लिखा है, देखो तो मिलो नम्मा मिलो, दो जगह भागा है ना, देखें जोर भी भागा लगता है, लो तो सही है, चलो ठीक है।
सही है।
सवाल है किस भागा का पहले उपयोग होगा?
किसी का करें।
नहीं नहीं ऐसे नहीं आओ, इसका भी नियम है, समझा। इसीलिए हिसाब को हम छोड़ने जा रहे थे, ये तो पूछ करके बहुत अच्छा किया। लो दूसरा मार्कर लो। तो कल्पना करो अगर दिया हुआ है तीस भागा तीन, इतना ही, पहले कुछ न कुछ से भाग दोगे न जी। अब इसका रिजल्ट मान लो आता है दस, समझ गया।
जी।
अब भागा दो, अब इसका रिजल्ट आता है पाँच, इसका आता है दस।
पाँच।
तो यहाँ ये देने का सेंस दो जगह रहे तीन जगह रहे, इसका सेंस क्या होता है, जो अब इसमें तीस में तीन से भागा देंगे तो क्लियर है दस आएगा।
जी।
तो तीस में तीन से भागा देने पर अगर जो भी रिजल्ट आएगा उस रिजल्ट में हमको, जैसे यहाँ पर दस आएगा तो उस रिजल्ट में इससे प्राप्त रिजल्ट में पुनः भागा देना है दो से। हाँ, अब फिर अगर भागा है जो भी वो मान लो तीन है, तो पहले वाला में जिससे भागा लगा है उससे प्राप्त रिजल्ट में मान लो दस आया तो दस में इससे प्राप्त रिजल्ट में आगे वाला से भाग लगेगा, यानी दस में दो से, तो ये रिजल्ट हो जाएगा तुमको पाँच।
पाँच। पाँच में तीन।
अब हाँ ऐसे चलना है, समझ गया। अब देखो ये इक्वेशन है, आगे में रूट में क्या ऐसा कौन सा ऐसा संख्या आना चाहिए जो बराबर के पहले, यहाँ पर कौन सी संख्या आएगा जिसको रूट तोड़ करके छः से गुना करे तब बराबर के पहले वाला आए, यही निकालना है। सीधे बटा में इक्कीस दिए मान लो, फिर भागा में पाँच, एकाएक नहीं तोड़ा जाता है, बराबर रूट में एक्स मान लो गुने छः।
जी।
चलो इधर पंद्रह पचहत्तर बटा इक्कीस, फिर टूटेगा एक बटा पाँच बराबर छः रूट एक्स कर देते हैं, छः पहले रूट एक्स बाद में, कोई अंतर नहीं पड़ा,
गुने एक बटा। जी।
कटेगा ना। पाँच सौ पंद्रह, पाँच सौ पंद्रह पंचे सॉरी तीन सौ,
हाँ जी। पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर जी।
तीन सौ पंचे पाँच सौ, पंद्रह पचे पंद्रह, ठीक है। मतलब ये हो गया तीन सौ पंद्रह बटा इक्कीस, छः रूट एक्स बराबर, इसको पहले ला दिए इसको आगे कर दिए, कोई अंतर नहीं पड़ा, कटेगा कट जाएगा। इक्कीस इकतीस में इक्कीस से भाग दो, इक्कीस एकान इक्कीस, शेष उतरेगा दस, आइए पाँच एक सौ पाँच, इक्कीस पंच एक सौ पाँच होगा। और अब रूट एक्स बराबर रू छः रूट एक्स बराबर पंद्रह, ये तो इक्वेशन है, ये छः कहाँ जाएगा पंद्रह के नीचे होगा ना। हाँ ये कट जाएगा तीन से, तो पाँच ये दो, यानी रूट एक्स बराबर हो गया पाँच बटा दो।
दशमलव पाँच।
इसीलिए एक्स बराबर रूट हटता है तो आगे में इस, इसको हम लोग लिख सकते हैं, फिर रूट हटाने के लिए दोनों स्क्वायर कर दिया जाता है, तो रूट एक्स का स्क्वायर बराबर पाँच बटा दो का स्क्वायर
दोनों स्क्वायर कर दीजिए। पाँच बटा दो।
इसीलिए रूट एक्स गुने रूट एक्स यानी एक्स पाँचे पच्चीस बटा चार।
जी। चार बराबर six point two five
point पे लिखो न लिखो, ठीक है। तब तो हो गया छः दशमलव एक छः चार दूनी आठ, इतना होगा
two. जी।
एक्स का मान। ये हो गया आंसर। तो अगले पार्ट में अभी हल्का ही है, साठ के बाद question नंबर साठ के बाद थोड़ा सा दम है, दम तो है नहीं, थोड़ा सा। तो अब नेक्स्ट पार्ट में।
दसवां नंबर सर।